सो क्लास, अब हमारा एक नेक्स्ट टॉपिक आता है, that is air is needed for breathing. मतलब कि अब बेटा हम पढ़ेंगे कि इम्पोर्टेंस ऑफ एयर या फिर यूजेस ऑफ एयर, कि एयर हमें कहाँ कहाँ पे यूज़ होती है या फिर कहाँ कहाँ पे इसकी नीड होती है। तो फर्स्ट थिंग इज़ कि air is needed for breathing, मतलब कि हमारे सांस लेने के लिए हमें हवा की ज़रूरत होती है, क्योंकि हवा में ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है जो कि हम अपने रेस्पिरेशन के प्रोसेस में जिसको यूज़ करते हैं। सो, हम जब सांस अंदर लेते हैं तो उसको तो हम बोलते हैं इन्हेलेशन, इनहेलेशन, और जब हम सांस बाहर छोड़ते हैं तो उसको हम बोलते हैं एक्सलेशन। इन्हेलेशन और एक्सलेशन, ये दो चीज़ें होती हैं बेटा। इन्हेलेशन के टाइम पे हम ऑक्सीजन गैस को अपने शरीर के अंदर लेके जाते हैं और एक्सलेशन के टाइम पे हम कार्बन डाइऑक्साइड को अपने शरीर से बाहर छोड़ते हैं, ठीक है। ये दो चीज़ें होती हैं ब्रीथिंग के प्रोसेस में। सो, ऑक्सीजन को हम इनहेल्ड एयर भी कह सकते हैं, इनहेल्ड एयर या फिर इंस्पायर्ड एयर, या और कार्बन डाइऑक्साइड को हम एक्सपायर्ड एयर या फिर एक्सहेल्ड एयर भी कह सकते हैं, ठीक है। तो air is needed for breathing, first thing हमारी ये क्लियर हो गई। सेकंड हमारा आता है air is needed for burning. जब हम किसी भी चीज़ को बर्न करते हैं तो उसको जलाने के लिए हमें एयर की ज़रूरत होती है, बिकॉज किसी भी चीज़ को जलाने के लिए ऑक्सीजन हमें चाहिए होती है। तो एयर में ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है तो इसलिए एयर की ज़रूरत होती है। मान लो आप अपने घर में एक एक्सपेरिमेंट करते हो कि आप किसी कैंडल को जलाने की कोशिश करते हो, तो कैंडल को हमने एक अपनी मैच स्टिक से उसको जलाया, बर्न किया। अगर उस जलती हुई कैंडल के ऊपर आप ग्लास रख देते हो तो उस कैंडल को फिर हवा नहीं मिल पाएगी, तो क्या होगा कि थोड़ी देर में वो कैंडल अपने आप बंद हो जाएगी। वहीं अगर आप एक दूसरी कैंडल रखते हो जिसके ऊपर आपने ग्लास नहीं रखा है तो वो कैंडल कॉन्टिन्यूसली जलती ही रहेगी। सो, ये एक हमारी एक्टिविटी है जो ये प्रूव करती है कि किसी भी चीज़ की बर्निंग के लिए एयर की या ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, ठीक है। देन नेक्स्ट हमारा एक टॉपिक आता है लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर। एटमॉस्फेयर हमने आप, मैंने आपको बताया था कि हमारी अर्थ होती, अर्थ जो है उसके चारों तरफ एक ब्लैंकेट ऑफ एयर प्रेजेंट है जिसको हम एटमॉस्फेयर बोलते हैं। मान लो कि ये हमारी अर्थ है, ठीक है, this is the planet earth. इसके चारों तरफ एक ब्लैंकेट या फिर हम कह सकते हैं एक लेयर ऑफ गैसेस प्रेजेंट होता है जिसको हम कहते हैं एटमॉस्फेयर।
इस एटमॉस्फेयर में बहुत सारी गैसेस होती हैं लाइक ऑक्सीजन, इन गैसेस से मिलकर ये बना है नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, एंड मैनी मोर। ये सारी इसमें गैसेस प्रेजेंट होती हैं। अब लेयर्स का क्या है कि लेयर कितने होते हैं अब इस एटमॉस्फेयर में। अब ये जो एटमॉस्फेयर हमने यहाँ बना के आपको, मैंने आपको बताया है, ये एटमॉस्फेयर जो है इसमें फाइव लेयर्स प्रेजेंट होते हैं। पांच लेयर्स से मिलकर जो है वो एटमॉस्फेयर हमारा बना है। पहला हमारा लेयर आता है ट्रोपोस्फेयर, पहला है ट्रोपोस्फेयर, सेकंड है stratosphere, third is mesosphere, thermosphere and exosphere.